Welcome to furniture Rayat दोस्तों चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए बेलोरेक्स कंपनी की cordless drill machine लेके आऊँ जो सा ब्रशलेस है। ब्रशलेस के साथ दोस्तों इसके साथ हमें टूल किट भी मिलती है। जो सा मैंने वीडियो का लाइक का टारगेट रखा वो मैंने पाँच हज़ार का रखा वो मुझे पता सभी कारपेंटर भाई वीडियो शुरू होने से पहले लाइक का बटन दबा देंगे। चलो दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। दोस्तों ओपन करने से पहले इन्होंने क्या करा, बॉक्स के ऊपर एक कवर चढ़ा रखा है जिसके ऊपर इन्होंने अपनी टूल वगैरह की पूरी डिटेल दे रखी है इसके अंदर। और दोस्तों अगर मैं इसकी बॉक्स की क्वालिटी की बात करूं तो टूल बॉक्स की बड़ी बड़ी यानी कि ज़बरदस्त इसकी क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त दे रखी है। यानी कि ये नहीं है कि भाई अगर इतने हाइट से भी गिर जाएगा तो भी यानी कि इसको कुछ होने वाला नहीं है। और ये देखो कलर कॉम्बिनेशन इन्होंने भी इन्होंने बड़ा प्यारा कर रखा है, यहाँ पर ब्लू और ब्लैक का कर रखा है और यहाँ इन्होंने कंपनी की ऊपर ब्रांडिंग कर रखी है। दोस्तों ड्रिल किट बॉक्स के अंदर हमें ये ये सामान मिलता है। तो दोस्तों पहले हमें मैनुअल बुक मिलती है, मैनुअल बुक के अंदर पूरी इन्होंने गाइड वगैरह दी होती है, तो इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। और दोस्तों दो हमें इसके साथ बैटरी मिलती है और एक हमें इसके साथ charger मिलता है और एक हमें हुक मिलती है और एक हमें इसके साथ ये ड्रिल मिलती है। दोस्तों बॉक्स के अंदर जैसे हमारे टू कंपार्टमेंट है, जैसे फर्स्ट के अंदर वाला भी मैंने बता दिया, अब मैं आपको सेकंड वाला बताता हूँ। दोस्तों जैसे कि मैंने बोला था कि ये हर एक घर में ये टूल किट होनी चाहिए। छोटे मोटे हम जैसे काम वगैरह करते हैं, वुडिंग का काम करते हैं या कोई हमने घर में अपनी कोई चीज़ वगैरह टांगनी है, कोई फ़ोटो वगैरह टांगनी है, छोटे मोटे नट वगैरह खोलें तो हमारी टूल किट ये बहुत ज़्यादा काम आती है। दोस्तों इसके अंदर क्या है, हमें एक फ्लेक्सीबल रोड मिलती है, यानी कि जिस जगह हमारी ड्रिल वगैरह काम नहीं करती ये उस जगह ये काम करती है। और दोस्तों इसके अंदर हमें सॉकेट मिलते हैं, हमें इसके अंदर नौ सॉकेट मिलते हैं, पाँच एम एम से लेके तेरह एम एम तक का सॉकेट मिलता है। और दोस्तों इसके साथ हमें एक सॉकेट होल्डर भी मिलता है जिसके अंदर हमारा ये सॉकेट लग जाते हैं ड्रिल के। ये पहले ड्रिल में लगाना पड़ता है, फिर ये इसके अंदर सॉकेट लगाना पड़ता है ये। तो इस तरीके से हमारा सॉकेट ड्रिल के अंदर वर्क करता है। तो इसके साथ हमें जो उनसे अपने वुडन के ड्रिल बिट मिलते हैं, तीन वुडन के ड्रिल बिट मिलते हैं और तीन स्टील में अगर होल वगैरह करने ये वो तीन बिट मिलते हैं। तो दोस्तों वुड के लिए हमें चार एम एम, पाँच एम एम और सिक्स एम एम, तो ऐसे ही स्टील का है चार एम एम, पाँच एम एम, सिक्स एम एम। और दोस्तों इसके साथ क्या हमें प्लस और माइनस के हमें इसके साथ ये छः छः स्क्रू वगैरह खोलने के लिए मिलते हैं। तो इसके साथ भी होल्डर इन्होंने लगा रखा है और ये कुछ इन्होंने इसमें स्टार वाले भी दे रखे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये स्टार वाले आपको नज़र आ रहे होंगे।
ये इस तरीके के हैं और ये मैग्नेट होल्डर है तो ये ड्रिल के अंदर लग जाएगा तो पीछे से ये लगेंगे। तो इस तरीके के हैं। तो यहाँ पर इन्होंने छोटी छोटी पॉकेट दे रखी हैं जिसके अंदर ये हमारे फंस जाते हैं, यानी कि हम कहीं भी अगर साइड पर भी लेके जाते हैं तो इसमें टूल की आवाज़ नहीं आती। तो इस तरीके से हमारे इसके अंदर टूल सेफ रहते हैं। दोस्तों बैटरी और charger के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों 21 वोल्ट की हमें दो बैटरी मिलती है, टू एम्पियर आवर की इसमें बैटरी है और लिथियम आयन बैटरी है दोस्तों इसके अंदर। और दोस्तों चार्जिंग टाइम है इसे दो से ढाई घंटे में ये चार्ज हो जाती है। और दोस्तों इसके पीछे देखो ये यहाँ पर इन्होंने इंडिकेटर दे रखे हैं हमारी बैटरी के सेल कितने चार्ज हो जाते हैं। दोस्तों जब हमारी ये बैटरी का कई बार क्या होता है, हमारा जैसे बैटरी का एक सेल वीक पड़ जाता है तो हम इसको चार्जिंग में लगा देते हैं, ऐसे नहीं करना आपने, तो इसमें क्या होगा आपकी बैटरी भी डैमेज हो जाएगी, आपका charger भी ख़राब हो जाएगा। जिस टाइम ये पूरी अच्छी तरीके से यानी कि बिल्कुल आपकी यानी कि ख़त्म बैटरी हो जाती है, जिस दिन रेड लाइट पर आ जाएगी तभी हमें ये चार्ज पर ये लगानी है। और दोस्तों ये चार्जिंग कैसे होती है, तो यहाँ पर हमारा ये पिन लगता है, तो इस जगह हमारी पिन लगेगी तो ये चार्ज हो जाएगा। दोस्तों चार्जिंग का टाइम मैंने आपको बता दिया, दो से ढाई घंटे में ये चार्ज होती है। अगर आप इसको में लगातार वर्क करोगे डेढ़ से दो घंटे ये चलती है, यानी कि आपको ये छोटे मोटे जैसे काम करने हो, बाकी आपको ब्रेक भी देना पड़ेगा। तो ये नहीं है कि जैसे आपने चार्ज करने के लिए लगाया तो हो सकता है आपकी ये बैटरी और charger भी गर्म हो जाए। ये कंपनी ने बोला है, जाहिर सी बात है ये थोड़ा बहुत गर्म होता है, आपको घबराने वाली बात नहीं है इसके अंदर। दोस्तों cordless drill के ऊपर अब हम बात कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको इसकी बैटरी इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। तो बैटरी हमारी इस तरीके से इंस्टॉल रहेगी। दोस्तों एक इसमें एलईडी लाइट आती है। कल को हम जैसे चैनल वगैरह अंदर की तरफ करते हैं, आमतौर पर हमें क्या होता है मोबाइल की टॉर्च के साथ हमें वर्क करना पड़ता है। तो इसके साथ क्या होगा, ये देखो एलईडी लाइट इसकी जल गई है। अगर आप ऑफ ड्रिल को कर देते हो तो दस सेकंड में अपने आप ये बंद हो, हो जाती है लाइट। और दोस्तों इसके साथ हमें एक बेल्ट क्लिप मिलता है सेफ्टी के लिए। कल को हम ऊपर की ऊपर की जगह काम कर रहे हैं तो इस जगह हम इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि ड्रिल हमारी नीचे नहीं गिरेगी। और दोस्तों एक हमें हैंड बेल्ट मिलती है, यानी कि हाथ के अंदर हमने बेल्ट वगैरह डाल लेते हैं, कल को हम काम वगैरह करते हैं हाथ से भी छूट जाए तो टूल हमारे हाथ में ही रहता है। दोस्तों अगर मैं इसकी कलर कॉम्बिनेशन की बात करूं तो डार्क ग्ले ग्रे और ये ब्लैक में है। दोस्तों इतना यानी कि टूल की पर्सनैलिटी, जैसे मैं आपको कहता हूं, पहले तो टूल की देखने में टूल अच्छा होना चाहिए तभी आदमी के हाथ में अच्छा लगता है। और दोस्तों मैं खुद अगर आप मेरी बात पर यकीन करते हो, खुद मुझे यकीन नहीं आ रहा ये इंडिया का टूल है, यानी कि इतनी इसकी पर्सनैलिटी ऐसे लग रहा है जैसे जर्मन का टूल है, क्योंकि मेरे पास जितने भी हैं सारे ब्रा, अच्छे ब्रांड के टूल हैं। अगर मैं इसकी डाई की बात करूं, जैसे कंपनी डाई वगैरह अपने टूल की बनाती है तो यहाँ से जो सी इसके जॉइंट वगैरह होते हैं काफ़ी रफ हो जाते हैं, यानी कि बफरिंग सी आती है, हाथ प्लास्टिक काट देती है। इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है, बेशक बच्चा भी हाथ फेर दे कहीं से भी आपको यानी कि एक्सीडेंट नहीं होगा। अगर दोस्तों मैं इसकी सिलिकॉन जो सी रबड़ की बात करूं तो जैसे है हाथ वगैरह में पकड़ते हमारे हाथ में पसीना वगैरह आ जाता है, तो इससे क्या होता है सिलिकॉन रबड़ से कई रबड़ें तो ऐसी होती है यानी कि एक या डेढ़ महीने में स्मेल आना चालू करने थी या तो यहाँ से उधरनी चालू, इसमें ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाथ के लिए ग्रिप काफ़ी अच्छी है और काफ़ी हैंडल इसका मोटा पतले में नहीं है। ये देखिए काफ़ी मोटा, कम से कम सवा इंची के करीब है, यानी कि ग्रिप काफ़ी अच्छी अच्छी रहेगी। और दोस्तों यहाँ पर भी इन्होंने सिलिकॉन सिलिकॉन रबड़ वगैरह दे रखी है प्रोडक्शन के लिए, यानी कि तीन या चार फुट की हाइट से अगर आपकी गिर भी जाती है तो भी मुझे लगता है ये डैमेज नहीं होगी, कंपनी नहीं बोलती, ये बात मैंने आपको बताई है।
दोस्तों अगर मैं इसकी बिट की बात करूं तो बिट इसमें कितने एम एम का आता है, 0.8 एम एम से लेकर 10 एम एम तक का इसके अंदर बिट आता है। अगर दोस्तों मैं इसके चेकनट की बात करूं, चेकनट में इसमें चाबी नहीं लगती, ये यहीं से लेफ्ट राइट होके आपका टाइट हो जाता है बिट। ये देखो ये टाइट हो गया, अगर हमने करना है ये लूज हो गया, तो इस तरीके से हो जाता है। अगर दोस्तों मैं इसकी टॉर्क की बात करूं, एक से लेके यानी कि 20 इसके अंदर टॉर्क है, यानी कि जितने पर भी आपने सेटिंग करनी है तो उस हिसाब से आप कर सकते हो। जैसे आप स्क्रू वगैरह कस रहे हो, जैसे आपने एक से लेके छः तक किया, वो नहीं पावर कस टाइट कर रहा है, तो आप क्या कर रहे हो छः से लेके दस तक भी इसको कर सकते हो। ये हमारा हो गया जैसे दस तक, तो इस तरीके से हम इसके साथ वर्क कर सकते हैं। तो बाकी दोस्तों इसमें यहाँ पर ऑन ऑफ है, ये देखिए आप स्पीड इससे कंट्रोल कर सकते हो, इसी से आप रेगुलर आंसर दे रखा है इन्होंने, इससे कम बढ़ती स्पीड हो जाती है। और ये लेफ्ट राइट के सामने इधर से लेफ्ट राइट चलती है। और यहाँ पर इन्होंने जो सी स्पीड है इनका फर्स्ट और सेकंड का, यहाँ से देखो ये यहाँ से। दोस्तों आमतौर पर कंपनी जब कोई भी इतना यानी कि सस्ता टूल बनाती है वो क्या करती है, स्क्रू वगैरह भी देखती है इसके अंदर छः लगे या इसमें चार लगाएं। इन्होंने भी यहाँ पर कम से कम मेरे ख्याल ज़्यादा नहीं तो आठ तो इन्होंने स्क्रू ही लगा रखते हैं, यानी कि ऐसी छोटी छोटी चीज़ें भी कंपनी ने देख रखी हैं। दोस्तों मैं तो कह रहा हूँ ये यानी कि कौन सा टूल है, यानी कि मैं इसको यानी कि प्रोफेशनल टूल तो नहीं कह सकता, मैं इसको डीआईवी टूल कह सकता हूँ, यानी कि हर एक घर में होना चाहिए। जैसे कल को आप कोई अपने कूलर वगैरह के नट वगैरह कस रहे हो तो आपको बाहर से कोई भी मैकेनिक वगैरह नहीं बुलाना पड़ेगा, क्योंकि इसके साथ कंपनी ने हमने टूल किट वगैरह दी है। कल को आप कोई पेलमेट की पत्ती वगैरह कस रहे हो, कोई अपनी मोटर वगैरह खोल रहे हो, स्विच वगैरह खोल रहे हो, यानी कि ये यानी कि आपको ये टूल ऐसा डीआईवी टूल है, हर एक घर में होना चाहिए। अब बाकी मैं आपको इसके साथ वर्क करके दिखाता हूँ। हाँ दोस्तों, अगर आपको ये परचेज वगैरह करनी है drill machine आपको कहाँ से परचेज करनी है, तो दोस्तों अमेजोन का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके आप परचेज कर सकते हो। जो सा इसका प्राइस है अमेजोन पर चार हज़ार तीन सौ रुपये इसका प्राइस है। अगर दोस्तों आपको drill machine में कोई भी दिक्कत वगैरह आती है तो कस्टमर केयर नंबर आपको स्क्रीन पर सामने नज़र आ रहे होंगे, तो वहाँ जाके आप कंपनी से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। दोस्तों मशीन की हम वर्किंग करके देखते हैं। ये मैंने फ्लेक्सिबल रोड इसके आगे लगा दिया है, तो इसके होल्डर में ये स्टार वाला स्क्रू मैंने लगा दिया है। तो दोस्तों हमने क्या करना है, इसके अंदर लगा के, तो इसकी मुझे मैग्नेट पावर कम लग रही है क्योंकि मैग्नेट पावर ज़्यादा होनी चाहिए। अगर हम ड्रिल के साथ करें, क्योंकि ड्रिल हमारी इसके अंदर जाएगी नहीं, तो फ्लेक्सिबल रोड इस काम आती है हमारी। ये देखिए अब इनको खोल भी लेते हैं हम इनको।
फ्लेक्सिबल रोड का हमारा ये फ़ायदा, आप इसको जैसे मर्जी मूव कर सकते हो, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट जैसे मर्जी कर सकते हो, जितनी आपके पास जगह उतने में ये वर्किंग कर सकती है, बहुत ईजी काम हो जाता है। हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, जैसे कि मैंने बोला था ये जो सी ड्रिल है अपना ब्रशलेस है। दोस्तों आम जितनी भी ड्रिलें होती है उसके अंदर क्या होता है, हमारे कार्बन डलते हैं, यानी कि पाँच छः महीने बाद वो हमें चेंज करने पड़ते हैं, यानी कि उससे के अंदर क्या हो गया, हमारा आर्मेचर वगैरह भी डैमेज हो जाता है, हम लोगों को पता है। इसके अंदर क्या है दोस्तों, हमें कोई ऐसी दिक्कत वगैरह नहीं आती, सालों साल ये चलती है। दोस्तों आमतौर पर जो सी ब्रशलेस जो सी अपनी मोटर वगैरह होती है, जैसे एयरक्राफ्ट वगैरह में, जैसे शिपिंग में, और ऐसे कई ऐसे जो से एक्सपेंसिव चीज़ें होती हैं उसके अंदर डलती है। दोस्तों इतने कम प्राइस में ये आपको मिल रही है ब्रशलेस। दोस्तों अब हम इसके अंदर स्क्रू कसेंगे, तीन इंची का है। अगर देखेंगे वैसे टॉर्क मैंने इस पर बारह पर कर रखा है, अगर इस पर नहीं तो हम पावर इसकी और बढ़ा देंगे। काफ़ी अच्छी पावर है ये, वैसे तो पाइन वुड की लकड़ मैंने ले रखी है और काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है ये। मैं तो आपको दोस्तों डेमो चेक करके दिखा रहा हूँ, भी इसकी पावर दिखा रहा हूँ ये किस तरीके से काम करती है। अगर घर में जैसे कोई हैंडल वगैरह, कोई दराज की नोब वगैरह करनी तो ये देखो, ये मैंने बारह पर ही इसका टॉर्क कर रखा था, अभी मैंने इसको पावर दी नहीं है। दोस्तों ये मैंने ग्यारह mm का सॉकेट यहाँ से निकाला है, तो मैंने सॉकेट होल्डर भी इसके साथ लगा दिया, ये मैंने अटैच कर दिया इसके साथ। तो ये ड्रिल के अंदर मैंने टाइट कर लेना है। तो घर में कोई भी यानी कि मोटर वगैरह, कोई भी नट बोल्ट वगैरह खोलना तो इसकी मदद से हम खोल सकते हैं। तो ग्यारह नंबर का मैंने सॉकेट बांध दिया, इससे हम क्या करेंगे, इसका नट खोलेंगे। ये देखिए, कोई भी आपको कीलर या अपना क्या नाम है, कूलर वगैरह का मोटर का नट वगैरह खोलना तो इसकी मदद से आप खोल सकते हो। अब इसको टाइट करना है, फिर हम इसको हल्का सा हाथ से टाइट कर लेंगे। ये टाइट हो गया। दोस्तों इसके साथ हमें वुड का बिट भी मिला हुआ था, जैसे मैंने आपको बोला था, तो मैंने सिक्स एम का आगे बांध लिया, तो हम वुड में होल करते हैं। घर में कोई भी आपने अलमारी का हैंडल वगैरह लगाना तो बहुत काम काम आने वाली चीज़ है ये। दोस्तों मैंने इसके अंदर एच एस एस वाला बिट बांध लिया, तो मैं आपको अल्मोनियम की पट्टी में भी होल करके दिखा देता हूँ।
दोस्तों पावर वाकई बहुत ज़बरदस्त है, है छोटी सी चीज़ है पर पावर बहुत ज़्यादा है इसमें। दोस्तों drill machine के बारे में मैंने आपको पूरी अच्छी तरीके से डिटेल बता दी है, क्या इसका प्राइस है, कहाँ से आपको परचेज करनी है और इसके कस्टमर केयर नंबर भी आपको मैंने दे दिए हैं। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, धन्यवाद।
I'm going strong.